भारतीय दंड संहिता 1860 में आज हम देखेंगे अध्याय दो, साधारण स्पष्टीकरण, धारा छः से लेकर बावन ए तक। तो देखते हैं धारा छः जो उपबंध करती है संहिता में की परिभाषाओं और अपवादों, परिभाषाओं का अपवादों के अध्यधीन समझा जाना। तो इस संहिता में सर्वत्र अपराध की हर परिभाषा, हर दंड उपबंध और हर ऐसी परिभाषा या दंड उपबंध का हर दृष्टांत साधारण अपवाद शीर्षक वाले अध्याय में अंतर्विष्ट अपवादों के अध्यधीन समझा जाएगा, चाहे उन अपराधों को ऐसी परिभाषा, दंड उपबंध या दृष्टांत में दोहराया न गया हो। दृष्टांत क, इस संहिता की वे धाराएँ जिनमें अपराधों की परिभाषाएँ अंतर्विष्ट हैं, यह अभिव्यक्त नहीं करती हैं कि सात वर्ष से कम आयु का शिशु ऐसे अपराध नहीं कर सकता, किंतु परिभाषाएँ उस साधारण अपवाद के अध्यधीन समझी जानी है जिसमें यह उपबंधित है कि कोई बात जो सात वर्ष से कम आयु के शिशु द्वारा की जाती है अपराध नहीं है। उदाहरण ख, क एक पुलिस ऑफिसर वारंट के बिना यह को जिसने हत्या की है पकड़ लेता है। यहाँ का सदोष परिरोध के अपराध का दोषी नहीं है क्योंकि यह को पकड़ने के लिए विधि द्वारा आबद्ध था और इसलिए यह मामला उस साधारण अपवाद के अंतर्गत आ जाता है जिसमें यह उपबंधित है कि कोई बात अपराध नहीं है जो ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाए जो उसे करने के लिए विधि द्वारा आबद्ध हो। धारा सात, एक बार स्पष्टीकृत पद का भाव, हर पद जिसका स्पष्टीकरण इस संहिता के किसी भाग में किया गया है, इस संहिता के हर भाग में उस स्पष्टीकरण के अनुरूप ही प्रयोग किया जाएगा। धारा आठ, लिंग। पुल्लिंगवाचक शब्द जहाँ प्रयोग किया गया है वे हर व्यक्ति के बारे में लागू हैं, चाहे वो नर हो या नारी। धारा नौ, वचन। जब तक कि संदर्भ से तत्प्रतिकूल प्रतीत न हो, एक वचन द्योतक शब्दों के अंतर्गत बहुवचन भी आता है और बहुवचन द्योतक शब्दों के अंतर्गत एक वचन आता है। धारा दस, पुरुष स्त्री। पुरुष शब्द किसी भी आयु के मानव नर का द्योतक है। स्त्री शब्द किसी भी आयु की मानव नारी का द्योतक है। धारा ग्यारह, व्यक्ति। कोई भी कंपनी या संगम या व्यक्ति निकाय, चाहे वह निगमित हो या नहीं, व्यक्ति शब्द के अंतर्गत आता है। धारा बारह, लोक। लोक का कोई भी वर्ग या कोई भी समुदाय लोक शब्द के अंतर्गत आता है। धारा तेरह, क्वीन की परिभाषा विधि अनुकूलन आदेश 1950 द्वारा निरसित। धारा चौदह, सरकार का सेवक। सरकार का सेवक शब्द सरकार के प्राधिकार के द्वारा या अधीन भारत के भीतर उस रूप में बने रहने दिए, नियुक्त किए गए या नियोजित किए गए किसी भी ऑफिसर या सेवक का द्योतक है। धारा पंद्रह में ब्रिटिश इंडिया की परिभाषा विधि अनुकूलन आदेश उन्नीस सौ सैंतीस द्वारा निरसित है। धारा सोलह, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की परिभाषा भारत शासन भारतीय विधि अनुकूलन आदेश उन्नीस सौ सैंतीस द्वारा निरसित है।
धारा सत्रह सरकार सरकार केंद्रीय सरकार या किसी राज्य की सरकार का द्योतक है। धारा अट्ठारह भारत भारत से जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय भारत का राज्य क्षेत्र अभिप्रेत है। न्यायाधीश, धारा उन्नीस न्यायाधीश न्यायाधीश शब्द न केवल हर ऐसे व्यक्ति का द्योतक है जो पद रूप में न्यायाधीश अभिहित हो, किंतु उस हर व्यक्ति का भी द्योतक है जो किसी विधि कार्यवाही में, चाहे वह सिविल हो या दांडिक, अंतिम निर्णय या ऐसा निर्णय जो उसके विरुद्ध अपील न होने पर अंतिम हो जाए, ऐसा निर्णय जो किसी अन्य प्राधिकारी द्वारा पुष्ट किए जाने पर अंतिम हो जाए, देने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया है अथवा जो उस व्यक्ति निकाय में से एक हो जो व्यक्ति निकाय ऐसे निर्णय देने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो। दृष्टांत देखिए क सन अठारह सौ उनचास के अधिनियम दस के अधीन किसी वाद में अधिकारिता का प्रयोग करने वाला कलेक्टर न्यायाधीश है। किसी आरोप के संबंध में जिसके लिए उसे जुर्माना या कारावास या दंड देने की शक्ति प्राप्त है, चाहे उसकी अपील होती हो या न होती हो, अधिकारिता का प्रयोग करने वाला मजिस्ट्रेट न्यायाधीश है। मद्रास संहिता के सन 1816 के विनियम सात के अधीन वादों का विचारण करने की और अवधारण करने की शक्ति रखने वाली पंचायत का सदस्य न्यायाधीश है। किसी आरोप के संबंध में जिनके लिए उसे केवल अन्य न्यायालय को विचारणार्थ सुपुर्द करने की शक्ति प्राप्त है, अधिकारिता का प्रयोग करने वाला मजिस्ट्रेट न्यायाधीश नहीं है। धारा बीस न्यायालय न्यायालय शब्द उस न्यायाधीश का जिसे अकेले ही को न्यायिकतः कार्य करने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो, या उस न्यायाधीश निकाय का जिसे एक निकाय के रूप में न्यायिकतः कार्य करने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो, जबकि ऐसा न्यायाधीश या न्यायाधीश निकाय न्यायिकतः कार्य कर रहा हो, द्योतक है। दृष्टांत मद्रास संहिता के सन 1816 के विनियम सात के अधीन कार्य करने वाली पंचायत जिसे वादों का विचारण करने और अवधारण करने की शक्ति प्राप्त है, न्यायालय है। धारा 21 लोक सेवक लोक सेवक शब्द उस व्यक्ति के द्योतक हैं जो एतस्मिन् पश्चात निम्नगत वर्णनों में से किसी में आता है, अर्थात दूसरा, भारत की सेना, नौसेना या वायुसेना का हर आयुक्त ऑफिसर। तीसरा, हर न्यायाधीश जिसके अंतर्गत ऐसे कोई भी व्यक्ति आता है जो किन्हीं न्यायिक निर्णय कृत्यों को चाहे वह स्वयं या व्यक्तियों के किसी निकाय के सदस्य के रूप में निर्वहन करने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो। चौथा, न्यायालय का हर ऑफिसर जिसके अंतर्गत समापक, रिसीवर, कमिश्नर आता है, जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते कर्तव्य हो कि वह विधि या तथ्य के किसी मामले में अन्वेषण या रिपोर्ट करे या कोई दस्तावेज बनाए, अधिप्रमाणित करे।
या रखे या किसी संपत्ति का भार संभाले या उस संपत्ति का व्ययन करे या किसी न्यायिक आदेशिका का निष्पादन करे या कोई शपथ ग्रहण कराए या निर्वचन करे या न्यायालय में व्यवस्था बनाए रखे और हर व्यक्ति जिसे ऐसे कर्तव्यों में से किन्हीं का पालन करने का प्राधिकार न्यायालय द्वारा विशेष रूप से दिया गया हो। पांचवा, किसी न्यायालय या लोक सेवक की सहायता करने वाला हर जूरी सदस्य, असेसर या पंचायत का सदस्य। छठा, हर मध्यस्थ या अन्य व्यक्ति जिसको किसी न्यायालय द्वारा या किसी अन्य सक्षम लोक प्राधिकारी द्वारा कोई मामला या विषय विनिश्चित या रिपोर्ट के लिए निर्देशित किया गया हो। सातवां, हर व्यक्ति जो किसी ऐसे पद को धारण करता हो जिसके आधार से वह किसी व्यक्ति को परिरोध में करने या रखने के लिए सशक्त हो। आठवां, सरकार का हर ऑफिसर जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य हो कि वह अपराधों का निवारण करे, अपराधों की इत्तला दे, अपराधियों को न्याय के लिए उपस्थित करे या लोक के स्वास्थ्य, क्षेम या सुविधा की संरक्षा करे। नौवां, हर ऑफिसर जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य हो कि वह सरकार की ओर से किसी संपत्ति को ग्रहण करे, प्राप्त करे, रखे, व्यय करे या सरकार की ओर से कोई सर्वेक्षण, निर्धारण या संविदा करे या किसी राजस्व आदेशिका का निष्पादन करे या सरकार के धन संबंधी हितों पर प्रभाव डालने वाले किसी मामले में अन्वेषण या रिपोर्ट करे या सरकार के धन संबंधी हितों से संबंधित किसी दस्तावेज को बनाए, अधिप्रमाणित करे या रखे या सरकार धन संबंधी हितों की संरक्षा के लिए किसी विधि के व्यतिक्रम को रोके। दसवां, हर ऑफिसर जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य है कि वह किसी ग्राम, नगर या जिले के किसी धर्मनिरपेक्ष सामान्य प्रयोजन के लिए किसी संपत्ति को ग्रहण करे, प्राप्त करे, रखे या व्यय करे, कोई सर्वेक्षण या निर्धारण करे या कोई रेट या कर उद्धृत करे या किसी ग्राम, नगर, जिले के लोगों के अधिकारों के अभिनिश्चय के लिए कोई दस्तावेज बनाए, अधिप्रमाणित करे या रखे। ग्यारहवां, हर व्यक्ति जो कोई ऐसे पद धारण करता हो जिसके आधार से वह निर्वाचक नामावली तैयार करने, प्रकाशित करने, बनाए रखने या पुनरीक्षित करने के लिए निर्वाचन या निर्वाचन के लिए भाग को संचालित करने के लिए सशक्त हो। बारहवां, हर व्यक्ति जो का सरकार की सेवा या वेतन में हो या किसी लोक सेवक लोक कर्तव्य के पालन के लिए सरकार से फीस कमीशन के रूप में पारिश्रमिक प्राप्त पाता हो और ख स्थानीय प्राधिकारी की अथवा केंद्र, प्रांत या राज्य के अधिनियम के द्वारा या अधीन स्थापित निगम की अथवा कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 617 में यथा परिभाषित सरकारी कंपनी की सेवा या वेतन में हो। तो दृष्टांत देखिए कि न्यायपालिका आयुक्त लोक सेवक है। स्पष्टीकरण, ऊपर के वर्णनों में से किसी में आने वाले व्यक्ति लोक सेवक हैं, चाहे वे सरकार द्वारा नियुक्त किए गए हों या नहीं। स्पष्टीकरण दो, जहां कहीं लोक सेवक पद आए वे हर व्यक्ति के संबंध में समझे जाएंगे जो लोक सेवक के ओहदे को वास्तव में धारण किए हुए, चाहे उस ओहदे को धारण करने के उसके अधिकार में कैसी भी विधिक त्रुटि हो। स्पष्टीकरण तीन, निर्वाचन शब्द में किसी विधायी नगर पालिका या अन्य लोक प्राधिकारी के नाते चाहे वह कैसे ही स्वरूप का हो, सदस्यों के वर्णार्थ निर्वाचन का द्योतक है जिसके लिए वर्ण करने की पद्धति किसी विधि द्वारा या अधीन निर्वाचन के रूप में विहित की गई हो। धारा बाईस, जंगम संपत्ति। जंगम संपत्ति शब्दों से यह आशयित है कि इनके अंतर्गत हर भांति के मूर्त संपत्ति आती है, किंतु भूमि और वे चीजें जो भूबद्ध हों या भूबद्ध किसी चीज से स्थायी रूप से जुड़ी हों, इसके अंतर्गत नहीं आती हैं। धारा तेईस, सदोष अभिलाभ। सदोष अभिलाभ विधि विरुद्ध साधनों द्वारा ऐसी संपत्ति का अभिलाभ है जिसका वैध रूप से हकदार अभिलाभ प्राप्त करने वाला व्यक्ति न हो। सदोष हानि। सदोष हानि विधि विरुद्ध साधनों द्वारा ऐसी संपत्ति की हानि है जिसका वैध रूप से हकदार हानि उठाने वाला व्यक्ति हो। सदोष अभिलाभ प्राप्त करना और सदोष हानि उठाना। कोई व्यक्ति सदोष अभिलाभ प्राप्त करता है यह तब कहा जाता है जबकि वह व्यक्ति सदोष रखे रहता है, और जब तब भी जबकि वह सदोष अर्जन करता है। कोई व्यक्ति सदोष हानि उठाता है यह तब कहा जाता है जबकि उसे किसी संपत्ति के सदोष अलग रखा जाता है, और तब भी जबकि उसे किसी संपत्ति से सदोष वंचित किया जाता है। धारा चौबीस, बेईमानी से। जो कोई इस आशय से कोई कार्य करता है कि एक व्यक्ति को सदोष अभिलाभ कारित करे या अन्य व्यक्ति को सदोष हानि कारित करे, वह उस कार्य को बेईमानी से करता है या कहा जाता है। धारा पच्चीस, कपट पूर्वक। कोई व्यक्ति किसी बात को कपट पूर्वक करता है या कहा जाता है यदि वह उस बात को कपट करने के आशय से करता है, अन्यथा नहीं। धारा छब्बीस, विश्वास करने का कारण। तो कोई व्यक्ति किसी बात को विश्वास करने का कारण रखता है यह तब कहा जाता है जबकि वह उस बात के विश्वास करने का पर्याप्त हेतु रखता है, अन्यथा नहीं। धारा सत्ताईस, पत्नी, लिपिक या सेवक के कब्जे में संपत्ति। जबकि संपत्ति किसी व्यक्ति के निमित्त उस व्यक्ति की पत्नी, लिपिक या सेवक के कब्जे में है, तब वह इस संहिता के अर्थ के अंतर्गत उस व्यक्ति के कब्जे में है। स्पष्टीकरण, लिपिक या सेवक के नाते अस्थायी रूप से या किसी विशिष्ट अवसर पर नियोजित व्यक्ति इस धारा के अर्थ के अंतर्गत लिपिक या सेवक होता है। धारा अट्ठाईस, कूटकरण। जो व्यक्ति एक चीज को दूसरी चीज के सदृश इस आशय से कि वह उस सदृश से प्रवंचना करे या यह संभाव्य जानते हुए करता है कि तद्वारा प्रवंचना की जाएगी, कूटकरण करता है, यह कहा जाता है। स्पष्टीकरण एक, कूटकरण के लिए आवश्यक नहीं कि नकल ठीक वैसा ही हो। स्पष्टीकरण दो, जबकि कोई व्यक्ति एक चीज को दूसरी चीज के सदृश कर दे और सादृश्य ऐसा है कि तद्वारा किसी व्यक्ति को प्रवंचना हो सकती है, तो जब तक कि तत्प्रतिकूल साबित न कर दिया जाए या उपधारणा की जाएगी कि जो व्यक्ति एक चीज़ की दूसरी चीज़ से इस प्रकार सदृश बनाता है उसका आशय उस सादृश्य प्रवंचना करने का था या संभाव्य जानता था कि तद्वारा प्रवंचना की जाएगी।
धारा उनतीस दस्तावेज। दस्तावेज शब्द से किसी भी विषय का द्योतक है जिसके किसी पदार्थ पर अक्षरों, अंकों या चिन्ह के साधन द्वारा या उनसे एक से अधिक साधनों द्वारा अभिव्यक्त या वर्णित किया गया हो, जो उस विषय के साक्षी के रूप में उपयोग किए जाने को आशयित हो या उपयोग किया जा सके। स्पष्टीकरण यह तत्वहीन है कि किस साधन द्वारा किस पदार्थ पर अक्षर, अंक, चिन्ह बनाए गए हैं या यह कि साक्ष्य किसी न्यायालय के लिए आशयित है या नहीं या उसमें उपयोग किया जा सकता है या नहीं। दृष्टांत, किसी संविदा के निबंधनों को अभिव्यक्त करने वाला लेख जो उस संविदा के साक्ष्य के रूप में उपयोग किया जा सके दस्तावेज है। बैंकार पर दिया गया चेक दस्तावेज है। मुख्तारनामा दस्तावेज है। मानचित्र या रेखांक जिसको साक्ष्य के रूप में उपयोग में लाने का आशय हो, जो उपयोग में लाया जा सके दस्तावेज है। जिस लेख में निर्देश या अनुदेश अंतर्विष्ट हो वह दस्तावेज है। स्पष्टीकरण दो, अक्षरों, अंकों या चिन्हों से जो कुछ भी वाणिज्यिक या अन्य प्रथा के अनुसार व्याख्या करने पर अभिव्यक्त होता हो, वह इस धारा के अर्थ के अंतर्गत ऐसे अक्षरों, अंकों या चिन्हों से अभिव्यक्त हुआ समझा जाएगा, चाहे वह वस्तुतः अभिव्यक्त न किया गया हो। दृष्टांत क एक विनिमय पत्र की पीठ पर जो उसके आदेश के अनुसार देय है, अपना नाम लिख देता है। वाणिज्यिक प्रथा के अनुसार व्याख्या करने पर इस पृष्ठांकन का अर्थ है कि धारक को विनिमय पत्र का भुगतान कर दिया जाए। पृष्ठांकन दस्तावेज है और इसका अर्थ उसी प्रकार से लगाया जाना चाहिए मानो हस्ताक्षर के ऊपर धारक को भुगतान करो शब्द या तत्प्रभाव वाले शब्द दिए गए हों। धारा उनतीस ए इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख शब्दों का वही अर्थ है जो सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा दो की उपधारा एक के खंड न में है। धारा तीस मूल्यवान प्रतिभूति। मूल्यवान प्रतिभूति शब्द उस दस्तावेज के द्योतक हैं जो ऐसी दस्तावेज है या होना तात्पर्य है जिसके द्वारा कोई विधिक अधिकार सृजित, विस्तृत, अंतरित, निर्बंधित, निर्वापित किया जाए, छोड़ा जाए या जिसके द्वारा कोई व्यक्ति यह अभिस्वीकार करता है कि वह विधिक दायित्व के अधीन है या अमुक विधिक अधिकार नहीं रखता है। दृष्टांत का एक विनिमय पत्र की पीठ पर अपना नाम लिख देता है। इस पृष्ठांकन का प्रभाव किसी व्यक्ति को जो उसका विधिपूर्ण धारक हो जाए, उस विनिमय पत्र पर का का अधिकार अंतरित किया जाता है, इसीलिए यह पृष्ठांकन मूल्यवान प्रतिभूति है। धारा इकतीस बिल। बिल शब्द किसी भी वसीयत विल होना चाहिए, दस्तावेज का द्योतक है। धारा बत्तीस कार्यों का निर्देश करने वाले शब्दों के अंतर्गत अवैध लोप आता है। तो जब तक कि संदर्भ से तत्प्रतिकूल आशय आशय प्रतीत न हो, इस संहिता के हर भाग में किए गए कार्यों का निर्देश करने वाले शब्दों का विस्तार अवैध लोपों पर भी होगा।
धारा तैंतीस कार्य। कार्य शब्द कार्यावली की द्योतक उसी प्रकार है जिस प्रकार एक कार्य का। लोप। लोप शब्द लोपावली की द्योतक उसी प्रकार है जिस प्रकार एक लोप का। धारा चौंतीस सामान्य आशय को अग्रसर करने में कई व्यक्तियों द्वारा किया गया कार्य। जबकि कोई आपराधिक कार्य कई व्यक्तियों द्वारा अपने सबके सामान्य आशय को अग्रसर करने में किया जाता है, तब ऐसे व्यक्ति में से हर एक व्यक्ति उस कार्य के लिए उसी प्रकार दायित्व के अधीन है, मानो वह कार्य अकेले उसी ने किया हो। धारा पैंतीस, जबकि ऐसा कार्य इस कारण आपराधिक है कि वह आपराधिक ज्ञान या आशय से किया गया है, जब कभी कोई कार्य जो आपराधिक ज्ञान या आशय के किए जाने के कारण ही आपराधिक है कई व्यक्तियों द्वारा किया जाता है, तब ऐसे व्यक्तियों में से हर व्यक्ति जो ऐसे ज्ञान या आशय से उस कार्य में सम्मिलित होता है, उस कार्य के लिए उसी प्रकार दायित्व के अधीन है, मानो वह कार्य उस ज्ञान या आशय से अकेले ही उसी द्वारा किया गया हो। अगली धारा है छत्तीस, अंशतः कार्य द्वारा या अंशतः लोप द्वारा कारित परिणाम। जहां कहीं किसी कार्य द्वारा, किसी लोप द्वारा किसी परिणाम का कारित किया जाना या उस परिणाम को कारित करने का प्रयत्न करना अपराध है, वहां यह समझा जाना है कि उस परिणाम का अंशतः कार्य द्वारा या अंशतः लोप द्वारा कारित किया जाना वही अपराध है। दृष्टांत क अंशतः य को भोजन देने का अवैध रूप से लोप करके और अंशतः य को पीट कर साहस य की मृत्यु कारित करता है। क ने हत्या की है। सैंतीस, धारा सैंतीस, किसी अपराध को गठित करने वाले कई कार्यों में से किसी एक कार्य को करके सहयोग करना। तो जबकि कोई अपराध कई कार्यों द्वारा किया जाता है, तब जो कोई या तो अकेले या किसी अन्य व्यक्ति के साथ सम्मिलित होकर उन कार्यों में से कोई एक कार्य करके उस अपराध के किए जाने में साहस सहयोग करता है, वह उस अपराध को करता है। दृष्टांत देखते हैं। क क और ख पृथक पृथक रूप से और विभिन्न समयों पर य को विष की छोटी छोटी मात्राएं देकर उसकी हत्या करने को सहमत होते हैं। क ख क और ख य की हत्या करने के आशय से सहमति के अनुसार य को विष देते हैं। यह इस प्रकार दी गई विष की कई मात्राओं के प्रभाव से मर जाता है। यहाँ क ख क और ख हत्या करने में साशय सहयोग करते हैं और क्योंकि उनमें से हर एक कार्य करता है जिससे मृत्यु कारित होती है, तो वे दोनों इस अपराध के दोषी हैं, यद्यपि उनके कार्य पृथक थे। अगला उदाहरण है ख क और ख संयुक्त जेलर हैं और अपनी उस हैसियत में वे एक कैदी य को बारी बारी से एक समय में छः घंटे के लिए संरक्षण भार रखते हैं। य को दिए जाने के प्रयोजन से जो भोजन क और ख को दिया जाता है, वह भोजन इस आशय से कि य की मृत्यु कारित कर दी जाए।
हर एक अपने हाजिरी के काल में यह को देने का लोभ करके यह परिणाम अवैध रूप से कारित करने में जानते हुए सहयोग करते हैं या भूख से मर जाता है। क और ख दोनों य की हत्या के दोषी हैं। अगला उदाहरण, एक जेलर क एक कैदी य का संरक्षण भार रखता है या क य की मृत्यु कारित करने के आशय से य को भोजन देने का अवैध रूप से लोभ करता है, जिसके परिणामस्वरूप यह की शक्ति बहुत क्षीण हो जाती है, किंतु वह क्षुधा पीड़न उसकी मृत्यु कारित करने के लिए पर्याप्त नहीं है। तो क अपने पद से च्युत कर दिया जाता है और ख उसका उत्तरवर्ती होता है। क से दुस्संधि का सहयोग किए बिना ख यह जानते हुए कि ऐसा करने से संभाव्य है कि यह की मृत्यु कारित कर दे, यह को भोजन देने का अवैध लोभ करता है। यह भूख से मर जाता है। ख हत्या का दोषी है, किंतु क ने ख से सहयोग नहीं किया, इसलिए क हत्या के प्रयत्न का दोषी है। अगली धारा है धारा अड़तीस, आपराधिक कार्य में संपृक्त व्यक्ति विभिन्न अपराधों के दोषी हो हो सकेंगे। तो जहाँ की कई व्यक्ति किसी आपराधिक कार्य को करने में लगे हुए हैं या संपृक्त हैं, वहाँ वे हर वे उस कार्य के आधार पर विभिन्न अपराधों के दोषी हो सकेंगे। दृष्टांत देखते हैं। क गंभीर प्रकोपन की ऐसी परिस्थितियों के अधीन यह पर आक्रमण करता है कि यह उसके द्वारा वध किया जाना केवल ऐसा आपराधिक मानव वध है जो हत्या की कोटि में नहीं आता है। ख को यह से वैमनस्य रखता है, उसका वध करने के आशय से और प्रकोपन से वशीभूत न होते हुए यह का वध करने में क की सहायता करता है। यहाँ यद्यपि क ख दोनों यह की मृत्यु कारित करने में लगे हुए थे, ख हत्या का दोषी है और क केवल आपराधिक मानव वध का दोषी है। धारा उनचालीस, स्वेच्छया। कोई व्यक्ति किसी परिणाम को स्वेच्छया कारित करता है, यह तब कहा जाता है कि जब वह उसे उन साधनों द्वारा करता है जिनके द्वारा उसे कारित करना उसका आशय था, या उन साधनों द्वारा कारित करता है जिन साधनों को काम में लाते समय वह जानता था या यह विश्वास करने का कारण रखता था कि उसने उसका कारित होना संभाव्य है। दृष्टांत देखें कि क लूट को सुकर बनाने के प्रयोजन से एक बड़े नगर में एक बसे हुए गृह में रात को आग लगाता है और इस प्रकार एक व्यक्ति की मृत्यु कर देता है। यहाँ क का आशय भले ही मृत्यु कारित करने का न रहा हो, वह दुखित भी हो कि उसके कार्य से मृत्यु कारित हुई, तो भी वह यह जानता था कि संभाव्य है कि वह मृत्यु कारित कर दे, तो उसने स्वेच्छया मृत्यु कारित की है।
धारा चालीस अपराध। इस धारा के खंड दो और तीन में वर्णित अध्यायों और धाराओं के सिवाय अपराध शब्द इस संहिता द्वारा दंडनीय की गई किसी बात का द्योतक है। अध्याय चार, अध्याय पाँच का और निम्नलिखित धारा अर्थात चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ, इकहत्तर, एक सौ नौ, एक सौ दस, एक सौ बारह, एक सौ चौदह, एक सौ पंद्रह, एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह, एक सौ सत्तासी, एक सौ चौरानवे, एक सौ पंचानवे, दो सौ तीन, दो सौ ग्यारह, दो सौ तेरह, दो सौ चौदह, दो सौ इक्कीस, दो सौ बाईस, दो सौ तेईस, दो सौ चौबीस, दो सौ पच्चीस, दो तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ उनतीस, तीन सौ तीस, तीन सौ इकतीस, तीन सौ सैंतालीस, तीन सौ अड़तालीस, तीन सौ अट्ठासी, तीन सौ नवासी और चार सौ पैंतालीस में अपराध इस संहिता के अधीन या एतस्मिन् पश्चात यथा परिभाषित विशेष या स्थानीय विधि के अधीन दंडनीय बात का द्योतक है। और धारा एक सौ इकचालीस, एक सौ छिहत्तर, एक सौ सतहत्तर, दो सौ एक, दो सौ दो, दो सौ बारह, दो सौ सोलह, चार सौ इकचालीस में अपराध शब्द का अर्थ उस दशा में वही है जिसमें कि विशेष या स्थानीय विधि के अधीन दंडनीय बात ऐसी विधि के अधीन छह मास या उससे अधिक अवधि के कारावास से चाहे वह जुर्माने सहित हो या रहित दंडनीय हो। धारा इकचालीस विशेष विधि। विशेष विधि वह विधि है जो किसी विशेष विशिष्ट विषय को लागू होती है। स्थानीय विधि। स्थानीय विधि वह विधि है जो भारत के किसी विशिष्ट भाग को ही लागू होती है। धारा तिरालीस अवैध। अवैध शब्द हर उस बात को लागू है जो अपराध हो या जो विधि द्वारा प्रतिषिद्ध हो या जो सिविल कार्यवाही के लिए आधार उत्पन्न करती हो और करने के लिए वैध रूप से आबद्ध कोई व्यक्ति उस बात को करने के लिए वैध रूप से आबद्ध कहा जाता है जिसका लोप करना उसके लिए अवैध है। धारा चौवालीस क्षति। क्षति शब्द किसी प्रकार की अपहानि का द्योतक है जो किसी व्यक्ति के शरीर, मन, ख्याति या संपत्ति को अवैध रूप से कारित हो। धारा पैंतालीस जीवन। जब तक कि संदर्भ से तत्प्रतिकूल प्रतीत न हो जीवन शब्द मानव के जीवन का द्योतक है। धारा छियालीस मृत्यु। जब तक कि संदर्भ से तत्प्रतिकूल प्रतीत न हो मृत्यु शब्द मानव की मृत्यु का द्योतक है। धारा सैंतालीस जीव जंतु। जीव जंतु शब्द मानव से भिन्न किसी जीवधारी का द्योतक है। धारा अड़तालीस जलयान। जलयान शब्द किसी चीज का द्योतक है जो मानवों के या संपत्ति के जल द्वारा प्रवरण के लिए बनाई गई हो। धारा उनचास वर्ष या मास। जहाँ कहीं वर्ष शब्द या मास शब्द प्रयोग किया जाता है वहाँ यह समझा जाना है कि वर्ष या मास की गणना ब्रिटिश कैलेंडर के अनुकूल की जानी चाहिए। धारा पचास धारा। धारा शब्द इस संहिता के किसी अध्याय के उन भागों में से एक का द्योतक है जो सिरे पर लगे संख्यांकों द्वारा सुभिन्न किए गए हैं। धारा इक्यावन शपथ। शपथ के लिए विधि द्वारा प्रतिस्थापित सत्यनिष्ठ प्रतिज्ञान और ऐसी कोई घोषणा जिसका किसी लोक सेवक के समक्ष किया जाना या न्यायालय में या अन्यथा सबूत के प्रयोजन के लिए उपयोग किया जाना विधि द्वारा अपेक्षित या प्राधिकृत हो, शपथ शब्द के अंतर्गत आती है।
धारा बावन सद्भावपूर्वक, कोई बात सद्भावपूर्वक की गई है या विश्वास की गई नहीं कही जाती तो सम्यक सतर्कता और ध्यान के बिना की गई या विश्वास की गई हो। धारा बावन ए संश्रय, धारा एक में के सिवाय और धारा 133 में के सिवाय जहाँ की संश्रय संश्रित व्यक्ति की पत्नी या पति द्वारा दिया गया हो। संश्रय शब्द के अंतर्गत किसी व्यक्ति को आश्रय, भोजन, पेय, धन, वस्त्र, आयुध, गोला बारूद या प्रवहन के साधन देना या किन्हीं साधनों से, चाहे वे उसी प्रकार के हों या नहीं, जिस प्रकार के इस धारा में परिगणित हैं, किसी व्यक्ति की सहायता पकड़े जाने से बचने के लिए करना आता है। धन्यवाद।